पुष्पा झुकेगा नहीं, यह हम नहीं कह रहे ना ना मत सोचिए कि हम बोल रहे हैं ना, ऐसी कोई बात नहीं है। कौन बोल रहा है? Jharkhand कांग्रेस बोल रही है। ऐसे समय में जब पुष्पा फिल्म ने आधे भारत को टेढ़ा चलना सिखा दिया है, श्रीवल्ली गाना सिखा दिया है, ऐसे में Jharkhand कांग्रेस भी चिंतन शिविर में पुष्पा अंदाज में आ गई है। कैसे, इस रिपोर्ट में देखिए।
पुष्पराज मैं झुकेगा नहीं।
पुष्पा हो गई है कांग्रेस। कांग्रेस बोले तो फ्लावर समझे क्या? फायर है ये, झुकेगी नहीं।
हम विधायक बन गए, कुछ लोग मंत्री बन गए, लेकिन हमारे जो संगठन के मजबूत सिपाही जो अच्छे और बुरे समय में कांग्रेस का झंडा उठाए रहे, उन लोगों को उनकी हिस्सेदारी हम लोग नहीं दे पाए। यह चिंतन शिविर, यह चिंतन शिविर मुझे पूरा भरोसा है कि अब अन्य जो गंभीर चर्चा होगी उसमें यह सुनिश्चित होगा कि कांग्रेस की आगे की दशा दिशा क्या होने वाली है। आज हम लोग सत्ता में जरूर हैं, हमें जनता की अपेक्षाओं को पूरा करना है। जो मुख्यमंत्री हैं, मुझे कहने में कोई हेजिटेशन नहीं है कि सत्ता के उप-, जो शीर्ष पद पे थे उन तक गया। इसमें हम लोगों की भागीदारी कैसे हो, कांग्रेस की भागीदारी कैसे हो, तब यह जब तक सुनिश्चित नहीं किया जाएगा तब तक मुझे, अ, यह लगता है और मुझे लगता है कि कमरे में बैठे हर एक व्यक्ति के मन में यह बात है कि हमारी भागीदारी जिस तरह से दिखनी चाहिए थी सरकार में, वो आज नहीं दिख रही है।
तेवर देखिए, चिंतन शिविर के चिंतन के बाद का मूड साफ है। अब डिफेंस नहीं अटैक होगा, अब बैकफुट नहीं फ्रंट फुट पर खेलेंगे। लेकिन जेएमएम बोला अरे भाई भाई हैं, साथ साथ खेलेंगे, पिच तो अपना है और हम एक ही टीम में हैं।
कोऑर्डिनेशन का अभाव होता तो आज दो साल से ज्यादा हो रहे हैं हमारी सरकार को, कहीं किसी तरह की बात तो उठी नहीं, कहीं असंतोष की बात तो कहीं आई नहीं है। कोऑर्डिनेशन सिर्फ कागजी बना लेने से वो नहीं हो जाता है। कोऑर्डिनेशन होना चाहिए कि जो व्यवहारिक रूप से होना चाहिए, और व्यवहारिक रूप से हमारा कोऑर्डिनेशन पूरी तरह से मजबूत है। दल सभी अलग हैं, सबका अपना अपना विचार है। हम दूसरे प्रदेशों में तो हम दूसरी हम तो अभी यूपी में भी हम सपा का समर्थन कर रहे हैं, बंगाल में हमने तृणमूल का समर्थन किया था। तो ये अपना अपना संगठनिक सोच है।
इन सब के बीच बात उस पॉइंट पर जिसकी चर्चा अमूमन लोग भूल जाते हैं। सत्ता के त्रिकोण का तीसरा एंगल थोड़ा हल्का है लेकिन जरूरी है। आरजेडी, उसका अपना पक्ष है, हमको चाहिए फुल इज्जत।
वो हम सदा चुनाव हम पच्चीस तीस इकतीस सीट, पच्चीस से इकतीस सीट का हम चयन करेंगे हमारा जो।
अब किसी की तलखी किसी का आनंद बन जाती है, जैसे अभी कांग्रेस के पुष्पा अवतार पर बीजेपी तंज कर रही है।
तो आप खुद सरकार में हैं, कैबिनेट में आप बैठते हैं, तो आप इसको फाइनल कर दीजिए ना।
आप ये रोज बार बार बोल के किसको डरवाने का काम कर रहे हैं भाई? इसलिए डरवाइए मत। सीधी सी बात है कि आपको जो करना है आप कीजिए।
सियासत है, ऐसे ही चलती है, खींचातानी चलती रहेगी। सियासत के इस ड्रामे का आनंद लेते रहना है। Ranchi से News 11 Bharat के लिए राकेश कुमार की रिपोर्ट। सहयोगी राकेश हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राकेश, कांग्रेस का अंदाज, कांग्रेस बोले तो फ्लावर समझे क्या? फ्लावर नहीं, फायर है कांग्रेस, अब झुकेगी नहीं। कम से कम चिंतन शिविर से अब तक तो यही सामने आया है। राकेश, क्या नजर आ रहा है आपको?
नहीं, बिल्कुल भारती, देखिए कांग्रेस के चिंतन शिविर में जो कांग्रेस के नए प्रदेश प्रभारी चुनकर आए हैं अविनाश पांडे, अगर उनके कल के बयान को देखें, यानी चिंतन शिविर के पहले दिन जिस तेवर के साथ अविनाश पांडे सामने आए, अपने लोगों के बीच आए और जिस तरीके का उन्होंने बयान दिया है, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि Jharkhand मुक्ति मोर्चा के साथ उनका जो गठबंधन है, सरकार में अगर कांग्रेस शामिल है तो किसी लाचारी के साथ शामिल नहीं है। तो संकेत साफ है, तेवर कहीं ना कहीं बहुत कुछ कह रहा है और ये जो संकेत है ये 2024 को लेकर भी है भारती, इसे भी समझना होगा। और इसी तेवर ने Jharkhand मुक्ति मोर्चा की आप कह सकते हैं चिंता बढ़ा रखी है। हालाँकि Jharkhand मुक्ति मोर्चा के जो नेता हैं या फिर Jharkhand मुक्ति मोर्चा कोटे से जो सरकार में मंत्री हैं, वो फिलहाल बहुत कुछ अविनाश पांडे के इस बयान पर कहने से बचना चाहते हैं। उनको लगता है कि मौजूदा वक्त में डैमेज कंट्रोल कर कर चलना ही बेहतर होगा और यही वजह है कि अगर आप इस काउंटर के जवाब में मंत्री मिथिलेश ठाकुर के जवाब को सुने तो आपको सब कुछ डैमेज कंट्रोल की तरह नजर आएगा। जगरनाथ महतो ने तो एक तरीके से चुप्पी ही साध ली। उन्होंने कहा कि यह मसला कांग्रेस के केंद्रीय नेतृत्व का और Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय नेतृत्व का है, लिहाजा इस मसले पर उनका कुछ भी कहना सही नहीं होगा। तो यानी अब बच बचाकर Jharkhand मुक्ति मोर्चा चलना चाह रही है और उनके नेताओं के जो बयान आ रहे हैं अविनाश पांडे के बयान के बाद, वो भी बेहद सधे हुए आ रहे हैं। जो मंत्री मिथिलेश ठाकुर है उन्होंने कहा कि गुरुजी जो है वो गठबंधन धर्म को निभाना जानते हैं और पूरी एक तरीके से जो कोऑर्डिनेशन जिसका अभाव की बात पहले कही जा रही थी, उनका साफ तौर पर कहना था कि देखिए कागज पे कोई कोऑर्डिनेशन भले ही ना हो, लेकिन कोऑर्डिनेशन इस सरकार में है, गठबंधन दलों के साथियों के बीच में कोऑर्डिनेशन है और किसी भी नीतिगत मसलों पर जो गठबंधन दल के जो लोग हैं, जो साथी हैं, उनके जो बड़े नेता हैं, उनसे रायशुमारी की जाती है और उसके बाद ही सरकार को फैसला लेती है। दरअसल ये सारा कुछ जो रहा है भारती, आप देखेंगे कि भाषा विवाद के बाद जिस तरीके से सरकार को बैकफुट पर आना पड़ा, आ, सरकार ने पहले जो फैसला लिया उस फैसले के बाद सरकार को पीछे हटना पड़ा, मगही और भोजपुरी को धनबाद और बोकारो से हटाना पड़ा। और उसके बाद कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के अगर उस बयान को आप देखें, अगर उस बयान को आप सुने, उनके तेवर को अगर आप समझे, तो उस वक्त ही ये चीजें साफ हो गई थी कि जब कांग्रेस का चिंतन शिविर शुरू होगा तो इन तमाम मसलों पर कांग्रेस के अंदर में बातें होंगी। और बातें किसी और ने नहीं कही, जो कांग्रेस के नए प्रदेश प्रभारी हैं उनके तरफ से ही इस बात के संकेत दिए गए, इस बात को बताया गया कि कांग्रेस जो है वो मजबूती के साथ इस सरकार में है और अपनी मजबूत दावेदारी भी कांग्रेस जो है वो रखना चाहती है। अब इस बयान को आप जिस संदर्भ में देखें, 2024 के मद्देनजर देखें या फिर वर्तमान में सरकार में रहते हुए कांग्रेस यह चाहती है कि उनको भी वही तरजीह दी जाए जो Jharkhand मुक्ति मोर्चा को मिल रहा है, जो उनके नेताओं को मिल रहा है, जो उनके विधायकों को मिल रहा है, जो उनके पार्टी के वर्करों को मिल रहा है। तो एक मैसेज वहां से कांग्रेस देना चाहती है। दूसरी जो आरजेडी की तरफ से जिस तरीके की बात रखी गई, आरजेडी की कल एक बड़ी बैठक हुई थी भारती, आपको भी पता है, और उस बैठक में आरजेडी ने भी भविष्य को लेकर संकेत दिए। आरजेडी की तरफ से भी यह कहा गया कि अगर सब कुछ ठीक-ठाक नहीं रहा तो आने वाले दिनों में आरजेडी जो है 2024 में एकला चलो की राह अख्तियार कर सकती है। 30 सीटों पर चुनाव लड़ने की बात आरजेडी की तरफ से कही जा रही है। यानी आरजेडी खुद को Jharkhand में आने वाले दिनों में 2024 में किंग मेकर की भूमिका में देखना चाहती है। तो कुल मिलाकर मौजूदा महागठबंधन के बीच जो चीजें हो रही है, चाहे कांग्रेस के तरफ से हो रही हो, चाहे आरजेडी के तरफ से कही जा रही हो, ये बेहतर संकेत नहीं है। जाहिर है मुख्यमंत्री खुद संजीदा है इन चीजों को लेकर और कांग्रेस के इस बयान को या आरजेडी के इस बयान को वो भी गंभीरता से देख रहे हैं, उनकी पार्टी भी देख रही है। भारती।
इस तमाम चर्चा के लिए तो कुल मिलाकर के देखिए, ऐसा है कि कांग्रेस इस चिंतन शिविर के बाद पुष्पा लुक में आ चुकी है कि भैया कांग्रेस बोले तो फ्लावर नहीं फायर है ये। डंके की चोट में फिलहाल यहीं तक। नमस्कार, जोहार।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें BELL ICON. News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।